चढ़ी है कढ़ाइयाँ वे तो मिलकर पकौड़े बनाइया वे।
ये जो इस पकोड़े ने कढ़ाई का सारा बेसन अपने साथ फेंट लिया है, ऐसा लगता है जैसे किसी ने गर्दन में मफलर लपेट लिया।
चार लाइनें आपको और सुनाता हूँ, इस पकौड़ा सम्मेलन को और ज़्यादा सुगंधित करता हूँ।
लफाजी की भी हद होती है साहिब। पकौड़े तलने के लिए क्या 600 करोड़ लोग वोट देते हैं?
पास हो गए तो भी पकौड़े, फेल हो गए तो भी पकौड़े।
नमस्कार, मैं हूँ swetasingh। आजकल देश की राजनीति बड़ी स्वादिष्ट हो गई है। कभी चाय पर चर्चा होती थी, अब देखिए पकौड़ों पर पूरा विवाद होता है। तो आज हमने यहाँ पर एक पकौड़ा सम्मेलन ही बुलाया है। दरअसल कई बार लोगों को ये बात चुभ भी जाती है कि आप गधा सम्मेलन, कुत्ता सम्मेलन, पकौड़ा सम्मेलन ये क्या कर रहे हैं। हम थोड़ी कर रहे हैं, राजनेता कर रहे हैं। तो देखते हैं कि आज हमारे मंच पर क्या होता है। तो बात पकौड़ों की है तो क्यों ना चाय जैसी कड़क आवाज वाले कवि को सबसे पहले बुलाया जाए। स्वागत कीजिए sudeep bhola जी का।
मैं ये तय नहीं कर पा रहा कि ये पिछली परफॉर्मेंस की है या आपकी परफॉर्मेंस की है। <laughs> मोदी जी का एक बयान आ गया पकौड़े के ऊपर, अमित शाह जी ने भी बयान दे दिया, लेकिन उसके पहले मोदी जी ने कहा था ना खाऊँगा ना खाने दूँगा। अब मेरी समझ में ये नहीं आ रहा ये इतने सारे पकौड़े बनेंगे, इन्हें कौन खाएगा? तो विषय हैं, अलग-अलग बातें हैं, वो तो मुझे याद आ रहा है अमित शाह जी ने मोदी जी से कुछ कहा, प्रतिगीत के माध्यम से सुनाता हूँ, सुनिएगा। कि बोले बोले मोदी से, बोले बोले मोदी से अमित शाह, बोले बोले मोदी से, ये खबर देश के कोने कोने दी, ये खबर देश के कोने कोने दी, हाँ कोने कोने दी, वो चल गई ठेल पकौड़े दी, वो चल गई ठेल पकौड़े दी, आलू भी होंगे गोभी भी होंगे, धनिए की चटनी के संग चाट खाएँगे, मिल बांट खाएँगे, अब बात नहीं है ज्यादा थोड़े दी, हाँ ज्यादा थोड़े दी, के चल गई, के चल गई, हाँ चल गई ठेल पकौड़े दी, हाँ चल गई ठेल पकौड़े दी। बोले बोले मोदी, तालियाँ बजाइए, मैं कुछ दूसरा याद करता हूँ। जब उत्तर, अ, अ, कोरिया के किम जोंग कहते हैं मेरे पास बड़ा बटन रखा है परमाणु बम का। ट्रंप कहते हैं मेरे पास बड़ा बटन रखा है परमाणु बम का। इधर अमित शाह जी ने बयान दिया कि मेरे पास भी एक बम का बटन रखा हुआ है, पकौड़ा बम।
विश्व पर जो तीसरे विश्व युद्ध का साया मंडरा रहा है, इस बम से वो साया छट जाएगा। विश्व पर जो तीसरे विश्व युद्ध का साया फैला है, इस बम पकौड़ा बम से वो साया छट जाएगा। हम उत्तर अमेरिका पर पकौड़ा बम फेंकेंगे, पकौड़े बरसेंगे, किम जोंग खाते खाते ही फट जाएगा। अच्छा दूसरी चीज मैं बताता हूँ, एक और याद आ गया। चढ़ी है कढ़ाइयाँ वे,
चढ़िए कढ़ाइया में।
कढ़ाइया बहुत अच्छे, वाह वाह वाह।
चढ़ी है कढ़ाइयाँ वे, तो आओ सारे पकौड़े बनाइया वे। चढ़ी है कढ़ाइयाँ वे, तो मिलकर पकौड़े बनाइया वे। पढ़े लिखे देखो दर दर भटके,
हाय हाय हाय
के पढ़े लिखे देखो दर दर भटके, और टॉपर भी फांसियों पे लटके। बिना पढ़े लिखे बने मिनिस्टर, हम मर गए घिस के रजिस्टर।
अहो हाय हाय
तो मनरेगा के अब छोड़ हथौड़े, गरम गरम हम तले पकौड़े और मिलकर खाइया वे।
ओहो।
चढ़ी है कढ़ाइयाँ वे, चढ़ी है कढ़ाइयाँ वे, चढ़ी है कढ़ाइयाँ वे, तो मिलकर पकौड़े बनाइया वे। मैं एक कविता सुनाता हूँ आपको। रा, राजनीति में राजनीति में पकौड़ों के सम्मान में अचानक आई वृद्धि को देख मैंने एक पकौड़े वाले से पूछा, लोकतंत्र के पकौड़े हैं तो खिलाइए, लोकतंत्र के पकौड़े हो तो खिलाइए, लोकतंत्र के पकौड़े हैं क्या भाई? उसने हमें मुंडी हिलाई। मैं घोर आश्चर्य में पड़ गया। खैर मजाक मजाक था, थोड़ा और आगे बढ़ गया। मैंने कहा केवल मुंडी हिलाकर हमें ना बहलाएँ, पहले इन पकौड़ों को बनाने की विधि बताएँ। उसने मुझे घूर कर देखा, ओहो शायद आप कवि हैं। मैंने कहा हम अनुभवी हैं, हम अनुभवी हैं। उसने एक ही सांस में मुझे लोक लोकतंत्र के पकौड़े बनाने की विधि बताई, वो मैं आपको सुना देता हूं। वित्त मंत्री द्वारा हर साल budget के कोहलू से जितना जनता का तेल निकाला जाता है, उसे स्याह चुनाव की कढ़ाई में डाला जाता है।
बहुत अच्छे, वाह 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 वाह।
भगवा बेसन,
अच्छा है भाई, बहुत अच्छी बात है।
भगवा बेसन, हरी मिर्च, सोने के आलू, भगवा बेसन, हरी मिर्च, सोने के आलू, सब्सिडी की अजवाइन, भाषण की सौंफ और राष्ट्रवाद का स्वादानुसार नमक डालकर एक घोल में मिलाया जाता है। फिर सांप्रदायिक दंगों की आंच से चूल्हा सुलगाया जाता है।
फिर सांप्रदायिक दंगों की आंच से चूल्हा सुलगाया जाता है। और इस बात पर अगर आपकी प्रशंसा पंक्तियों को समर्थन मिलेगा तो कहीं ना कहीं कविता लिखने का मुझे हौसला मिलेगा। जैसे वोट बैंक की राजनीति में आदमी को आदमी से तोड़ा जाता है, जैसे वोट बैंक की राजनीति में आदमी को आदमी से तोड़ा जाता है, ठीक वैसे ही चुनावी बयानों की तरह से ये घोल कढ़ाई में छोड़ा जाता है। ठीक वैसे ही इस घोल को चुनावी कढ़ाई में धीरे धीरे छोड़ा जाता है, मीडिया उसे धीरे धीरे पकाता है, मीडिया उसे धीरे धीरे पकाता है, तब जाकर ये लोकतंत्र का पकौड़ा बन पाता है। हमने कहा तो फिर खिलाइए, हमने कहा तो फिर खिलाइए। वो मुझे देखकर हंसा और बोला जरा औकात में आइए। वो मुझे देखकर हंसा और बोला जरा औकात में आइए। इसे पक्ष और विपक्ष के सारे नेता मिलजुल कर बनाते हैं, मिलजुल कर खाते हैं। आपके और हमारे हिस्से तो सिर्फ झूठे पत्ते ही आते हैं। आपके और हमारे हिस्से तो केवल झूठे ही पत्ते आते हैं। लेकिन कविराज आपके लिए मेरे पास पकौड़े हैं, बेशक वो ज़्यादा नहीं हैं, थोड़े हैं। ऐसे पकौड़े गांव में मेरी अम्मा बनाती थी, ऐसे पकौड़े जो गांव में मेरी अम्मा बनाती थी, दिन में सोलह सोलह घंटे वो पकौड़े बेचा करती थी, तब जाकर कहीं मेरे कॉलेज की फीस जमा हो पाती थी। उसी पढ़ाई ने मुझे जीने का सलीका सिखाया है। अपनी अम्मा की ही तरह से मैंने स्वाभिमानी पकौड़ा सेंटर बनाया है। बाबू साहब आपके पास, आपके लिए मेरे पास लोकतंत्र का नहीं, हिंदुस्तानी पढ़े लिखे खुददार नौजवान के हाथों का वही पकौड़ा है जिसने हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई के नाम पर कभी इस देश को नहीं तोड़ा है, जिसने हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई के नाम पर कभी इस देश के लोगों को नहीं तोड़ा है। हाँ, तिरंगे की तरह एक दिल को दूसरे दिल से जरूर जोड़ा है। लीजिए कविराज मेरी तरफ से एक पत्ता खाइए, लीजिए कविराज मेरी तरफ से एक, एक पत्ता पकौड़े का खाइए, लेकिन भगवान के लिए किसी स्वाभिमानी का मजाक मत उड़ाइए, किसी स्वाभिमानी का मजाक मत उड़ाइए। बहुत बहुत धन्यवाद।
बड़ी बात है। दरअसल जब भी कोई कविता आजकल सुनता है, आजकल कोई न्यूट्रल नहीं हो सकता, किसी को तटस्थ नहीं माना जाता। आप एक लाइन बोलेंगे आप बीजेपी के फेवर में हैं, दूसरी लाइन बोल देंगे आप कांग्रेस के आदमी हैं जो आपको पैसा देता है। ऐसी चीजें, ऐसे आरोप लगा दिए जाते हैं मुझे लगता है, लेकिन इससे निष्पक्ष कविता नहीं हो सकती थी। मानते हैं आप लोग इस बात को? चलिए अब अगले कवि को आमंत्रित करते हैं। पता नहीं कैसे कंट्रोल कर रहे हैं वो पकौड़ों को देखकर खुद को। चेहरा तो बहुत भोला है लेकिन उनका व्यंग्य बहुत कटीला होता है। वेद प्रकाश वेद जी का स्वागत कीजिए।
आदमी ये बहुत लंबा था, वरना तो पहले पकौड़े खाता, बाद में कविता सुनाता। अच्छा, इन्होंने कहा कि आते ही मैं कविता सुनाऊंगा। मैं आपको बताऊं, मैं आपको पहले सबसे कविता नहीं सुनाऊंगा, क्योंकि कविता पढ़ी लिखी चीज़ है, जैसे एम एड, बी एड या और भी इंजीनियरिंग की हो, वो बेरोजगारी का काम है।
हाँ, बहुत अच्छा
बढ़िया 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 बढ़िया।
मैं आपको सीधे सीधे रोजगार से जोड़ता हूँ। आपने बिटकॉइन का नाम सुना है? आजकल बहुत चल रहा है। बिटकॉइन ऐसी चीज है कि वो है भी और नहीं भी, नहीं भी और है भी। आपने पकौड़ा रोजगार का नाम सुना है? वो ऐसी चीज है कि वो है भी और नहीं भी, नहीं भी और है भी। आपने मोदी के किए हुए कामों का नाम सुना है?
कमाल है भाई, कमाल है, कमाल है।
अच्छा, आप सब लोग स्टूडेंट लोग हैं, सब लोगों ने ऐतराज उठाया, हम क्या इसलिए पढ़ लिख रहे हैं कि हम पकौड़े बनाएं? आपके माँ बाप ने भी उठाया होगा। मैंने कहा इसमें क्या बड़ी बात है, आप भी पकौड़े बेचो, आप पढ़े लिखे हो तो अखबार पर रख के बेचो,
अच्छा है, अच्छा है वेद भाई, बढ़िया है, बढ़िया है।
आपके पकौड़े भी पढ़े लिखे लगेंगे। और ज़्यादा पढ़ लिख गए तो इंडिया टुडे या आउटलुक के कागज पर रख के बेचो, उससे भी ज़्यादा पढ़ गए हो तो न्यूयॉर्क टाइम्स मंगा लो, पकौड़े भी फॉरेन रिटर्न लगेंगे। अभी पकौड़ों को लेकर कितनी बड़ी बात हो रही है यूपी में, पकौड़ों को लेकर नहीं, परीक्षाओं को लेकर, पढ़ाई लिखाई को लेकर नकल रोक रहे हैं। मेरी समझ में नहीं आ रहा, जब मोदी जी ने एक पकौड़ा मंत्र दे दिया तो क्यों तो योगी जी नकल रोक रहे हैं और क्यों बच्चे नकल कर रहे हैं? पास हो गए तो भी पकौड़े, फेल हो गए तो भी पकौड़े। अब मान लो एक गरीब आदमी पकौड़े का ठेला लगाता है, जैसे ये लगा हुआ है, मैं खड़ा हूँ सामने गरीब आदमी, आप में से कोई उधार खा के मेरा महीने भर का लेके चला जाए तो मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि मेरा कौन लेके चला गया खा के, मैं कहूँगा यार वो विजय माल्या कौन था जो मेरा महीने भर का खा के चला गया। किसी ने मुझसे कहा कि आप इस मुद्दे पे योग मोदी जी के साथ हैं, मैंने कहा मैं बिल्कुल मोदी जी के साथ हूँ पकौड़े के मुद्दे पर, पर 2019 तक।
बहुत अच्छे।
उन्होंने कहा कि उन्नीस के बाद क्या कांग्रेस आ जाएगी? मैंने कहा मत आओ कांग्रेस, उन्नीस के बाद फिर मोदी जी आ जाए, मैं फिर मोदी जी के साथ।
भाई बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अच्छा है वेद भाई।
मोदी जी की तो पहली प्राथमिकता है कि पहले कांग्रेसियों को भाजपा में लाओ, इसलिए मुझे सबसे पहले बुलाएँगे। अच्छा, जो आदमी मतलब आजकल आपको पता है आधे देश की हालत ऐसी है कि अगर वो डॉक्टर को फीस ना देना आदमी, तो डॉक्टर उसको मूंग की दाल भी खाने की सलाह ना दे। ऐसे में मोदी जी ने सबको पकौड़े खिला दिए। मैं खुद कभी तली हुई चीज़ नहीं खाता। मैंने अपनी घरवाली से कहा आजकल पकौड़ों का बहुत जिक्र हो रहा है, आज पकौड़े खाने का मन है, तो वो लेके आई बना के, वो जीएसटी खाई सी पकौड़ी, पतली पतली सी। हाँ
भाई जीएसटी खाई सी भाई जीएसटी खाई सी का जवाब नहीं है। भाई जीएसटी खाई सी का जवाब नहीं है।
हाँ।
जीएसटी खाई सी।
आती है ना वो छिपकली सी। हाँ, मैंने कहा मैंने तो तुझसे पकौड़े मंगाए थे।
उठा के दिखा भी देता।
हाँ हाँ, ऐसी है, ऐसी ऐसी। मैंने कहा मैंने तो तुझसे पकौड़े मंगाए थे। बोले पकौड़े ही तो बनाए थे। पर जैसे वो मोदी जी ने धन्यवाद के भाषण में कांग्रेस के पचास साल का इतिहास निकालकर उनको निचोड़ के दबा दिया, सारा तेल निकाल दिया, मैंने भी पुराने अखबारों से इनको भींच के ले आई। हाँ, हाँ।
बहुत बढ़िया।
अच्छा, मोदी मोदी जी ने कहा पकौड़ों से रोजगार मिलता है, मैं भी मानता हूँ पकौड़ों से रोजगार मिलता है। आप देखो, उन्होंने मीडिया को रोजगार दिया, मीडिया ने हम कवियों को रोजगार दिया, और जो सबसे बड़ी बात, जो कांग्रेस चार साल से बिल्कुल खाली पड़ी थी उसको गली गली में रोजगार दिया। जिसके पास बेस नहीं था वो भी बेसन की लाइन में खड़ा है। कई बार ना चाहते हुए भी अच्छे दिन आ जाते हैं।
बहुत ना चाहते हुए भी।
भाई बहुत बढ़िया बहुत अच्छे बहुत बढ़िया।
हाँ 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 श्वेता जी, वरना ये मजाल थी कि भाजपा के शासन में कांग्रेस में कोई हंस जाए,
वाह।
भाई बहुत बढ़िया भाई बहुत बढ़िया बहुत अच्छे बहुत बढ़िया।
भाई क्या सलीके से बात कही वेद भैया जिंदाबाद।
क्या तरीके से बात कही है। वाह।
और वो भी रेणुका चौधरी जी की तरह हंस जाए।
अगर भाजपा की किसी को हंसाने की नीयत होती तो वो नोटबंदी और जीएसटी क्यों लेकर आती? मैं तो आपको बताता हूँ कि 35 साल का आदमी, बहुत बारीक बात कर रहा हूँ मैं आपको, 35 साल के आदमी की अगर शादी ना हो ना तो अच्छे से अच्छे को बुरे से बुरी की वैलेंटाइन डे के सीजन में भौंडी हंसी भी मोनालिसा की मुस्कान लगती है। सच्ची बात है। देखो अरुण सबसे ज्यादा खुश हो रहे हैं इस बात। हाँ। और उस आदमी का दर्द है, वो बिहार से आया shambhu shikhar. नहीं, उसका दर्द ये नहीं है जो आप समझ रहे हो, उसका दर्द ये है कि मोदी जी आपने ठेले पे पकौड़े क्यों बिचवाए, लिट्टी चोखा क्यों नहीं बिचवाया? हम्म। वरना लोग आदमी जिनको पिट्ठी बनाते रहते हैं वो लिट्टी बनाते हैं। हालत ये है कि वैलेंटाइन डे से मुझे याद आ गई, एक नया शब्द गढ़ा मैंने पिछले दिनों, वो आपको मैं सुनाता हूँ। वो आजकल पता आपको वैलेंटाइन डे कल से शुरू हो गया, परसों से। अच्छा मैं तो लेट हो गया ना। हाँ हाँ, एक हफ्ते पहले से शुरू हो जाता है। तब मैंने एक नई बात कही, मैंने कहा जैसे प्रेमियों को होते हैं ना, जैसे भक्तों को होते हैं ना नवरात्रे, ये प्रेमियों के लवरात्रे। Rose day, teddy bear day, ये डे वो डे, फलाना डे ढिमकाना डे। बच्चे लोग परेशान रहते हैं कि डैडी बियर ना पिए तो टेडी बियर का खर्चा निकले। चौदह तारीख को उद्यापन है, कन्या भी मैकडोनाल्ड में जिमानी है। अच्छा, इसी बीच में हमारे बाबा रामदेव जी, पकौड़ों की इतनी चर्चा हुई कि उन्होंने सर का तेल ही बनाना बंद कर दिया, खाने का ही तेल बना रहे हैं। बोले काले कैश के बिना काम चल गया तो काले केश के बिना भी चल जाएगा। मैं आपको बताऊं, बाबा जी चार पंक्तियां सुना देता हूं अंत में। भाजपा ने कहा पकौड़ों में रोजगार है, कांग्रेस ने कहा यह बात बेकार है। बीच में हर कार्यक्रम के प्रायोजक की तरह आकर बाबा रामदेव जी बोले, सवाल है ना बात बुरी भली का, चाहे तुम बनाओ चाहे तुम बनाओ, पर जब भी पकौड़े बनाओ तेल इस्तेमाल करना पतंजलि का।
बहुत बहुत।
वाह, जिसका बेस नहीं था वो भी बेसन की कतार में लगा है। वाह। लेकिन <laughs> लेकिन राजनीति में पकौड़े तलने का प्रसंग तो अभी आया है।
अरे बजा दो भाई, जब बात अच्छी लगी है तो।
अब उन्हें बुलाते हैं जो न जाने कब से भजिया तल रहे हैं। अच्छा, सबने देखा एक ही और। shambhu shikhar जी का स्वागत कीजिए।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत अभिनंदन करता हूँ। यहाँ पे जितने भी कवि हैं उन सबके पास पकोड़े पर कविताएँ हैं। मैं खुद पकोड़ा लगता हूँ और अच्छे दिन टाइम पर नहीं आए इसलिए थोड़ा जल गया हूँ। मैं मूल रूप से बिहार का रहने वाला हूँ, वहाँ शराबबंदी हो गई तो अब दिल्ली रहता हूँ। चार लाइनें बिल्कुल अलग अंदाज में प्रस्तुत करता हूँ, आप बस आनंद लीजिए। संसद से ले सड़क तलक मैं तुझको घुमा दूँ, संसद से ले सड़क तलक मैं तुझको घुमा दूँ, और चाय के कप में मैं तुझको कॉफी पिला दूँ, और चाय के कप में मैं तुझको कॉफी पिला दूँ। इस बार वैलेंटाइन डे पे रोज के बदले, इस बार वैलेंटाइन डे पे रोज के बदले, आ जाओ मेरी जान पकोड़े ही खिला दूँ, आ जाओ, आ जाओ मेरी जान पकोड़े ही खिला दूँ। और यहाँ पे मोदी जी के विषय में तमाम तरह की बातें चल रही थी। मैं तो बस एक बात कहता हूँ, तुम तोड़ो वादा और हम निभाते रहेंगे, नाराजगी ऐसे भी हम जताते रहेंगे। जब तक नहीं आते हैं पंद्रह लाख खाते में, तब तक तुम्हें मोदी जी हम जिताते रहेंगे। तब तक तुम, तब तक तुम्हें, भाई कल को हार जाए कौन देगा, तब तक तुम। और पकोड़े का एक देखिए मैंने बिल्कुल अलग तरह से चित्रण किया है, आपको आनंद आ जाएगा सब।
जी, स्वाद आना चाहिए।
हंसने की आदतों से क्या बीमार नहीं है, हंसने की आदतों से क्या बीमार नहीं है, क्या राजनीति ऊंट पर सवार नहीं है। मोदी तो चाय और पकौड़ा बेच भी लेंगे, राहुल पे मगर कुछ भी रोजगार नहीं। रा-, मोदी तो चाय और पकौड़ा बेच भी लेंगे, राहुल पे मगर कुछ भी रोजगार नहीं है। और राहुल से मुझे एक चीज अनायास ही याद आ गई, अभी हल्की हल्की गुलाबी ठंड है, ख्वाबों में तेरे रंग कोई पिंक नहीं है, और पास तेरे अपनी कोई थिंक नहीं है। राहुल को लगी ठंड तो मोदी ने ये कहा, आधार से रजाई तेरी लिंक नहीं है। आधार, आधार से, आधार से रजाई तेरी लिंक नहीं है। दुनिया, और ये जितने भी कवि हैं साहब, दुनिया की निगाहों में नहीं हम तो खलेंगे, दुनिया की निगाहों में नहीं हम तो खलेंगे, वादों की चाशनी में साथ साथ चलेंगे। कह पाएगा कोई नहीं बेरोजगार अब, हम छोड़ कविताई पकोड़े ही तलेंगे, हम छोड़ कविताई पकोड़े ही तलेंगे। और जैसा यहाँ पे बात चल रही थी कि कोई कांग्रेस का कुछ एक लाइन कह दो तो कांग्रेस का आदमी भाजपा का आदमी, मैं स्पष्ट बता दूं, मैं ना तो कांग्रेस का आदमी हूं ना मैं भाजपा का आदमी हूं। आदमी तो खैर मैं मायावती का भी नहीं हूं। कई बार हुलिया वुलिया देखकर लोगों को शक हो जाता है, तो मैं पहले से ही क्लेरिफाई करके चलता हूं कि मामला ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं तो बिहारी आदमी हूं साहब, बिहार के आदमी उस विषय में भी टॉप कर जाते हैं जिसका नाम तक लेना नहीं आता। मैं चार लाइनें आपको और सुनाता हूं, इस पकौड़ा सम्मेलन को और ज्यादा सुगंधित करता हूं। इस पकौड़ों की खुशबू मेरे नाक तक पहुंच रही है, आप यकीन नहीं कर सकते मैंने कैसे अपने आप को रोका हुआ है।
लास्ट में मिलेंगे सबको।
मिलेंगे ना, यही कह के तो हमें इनवाइट कर लिया था। आपको क्या लगता है हम पेमेंट पे आए हैं, पकोड़े पे आए हैं? चार लाइनें सुनिए। महंगाई खड़ी है हमारी बाह मरोड़े, महंगाई खड़ी है हमारी बाह मरोड़े, जख्मों पे नमक ये छिड़कती रोज सवेरे, जुमलों की है सरकार या सरकार का जुमला, जुमलों की है सरकार या सरकार का जुमला, अच्छे दिनों के तेल में है छान पकोड़े, अच्छे दिनों के तेल में है छान पकोड़े। और मैं एक चार लाइनें अंतिम सुनाता हूं। उससे पहले मैं, क्योंकि बिहार से आया हूं और आज तक के इस कार्यक्रम में मेरी पहली यहाँ पे प्रेजेंस है। बिहार में पिछले दिनों जब सरकार टूटी तो लोगों ने कहा कि ये सरकार नीतीश कुमार ने तोड़ दिया, लोगों ने कहा मोदी जी ने तोड़वा दिया, लोगों ने कहा अमित शाह ने तोड़ दिया, लेकिन ये सरकार टूटी क्यों?
उल्टे तवे पे रोटियां सिकती नहीं ज्यादा, घटिया हो क्वालिटी तो वो बिकती नहीं ज्यादा। एक सीख राजनीति दे गई बिहार की, दारू के बिना दोस्ती टिकती नहीं ज्यादा, दारू के बिना। एक सीख, एक सीख और आखिरी चार लाइनों में एक अपील करना चाहता हूं साहब। कद नाप सकूं बात की वो सीढ़ी दिला दो। बात दरअसल इतनी लंबी होती है। पिछले दिनों मोदी जी गए थे नासा, तो वैज्ञानिकों ने उन्हें दो मिसाइलें दे दी। बोले जी मैं क्या करूंगा? बोले सर आपको आदत है, फेंक देना। कद नाप सकूं बात की वो सीढ़ी दिला दो, जिसमें धुआं न निकले ऐसी बीड़ी दिला दो, जिसमें धुआं न निकले ऐसी बीड़ी दिला दो। हमको तो गैस मिल गई है उज्ज्वला से पर, हमको तो गैस मिल गई है उज्ज्वला से पर, बेसन पे और तेल पे सब्सिडी दिला दो, बेसन पे और तेल पे सब्सिडी दिला दो। बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, जय हिंद।
तो अब देखिए, जिन अगले कवि को मैं बुलाना चाहती हूं उनके लिए मेरे सहयोगी ने आपके लिए दो पंक्तियां लिखी हैं। आगरा की शान और हास्य के भाईजान आपके सामने रखेंगे पकौड़ों पर अपना ज्ञान। आइए पवन आगरी जी का स्वागत कीजिए।
मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। क्योंकि बात पकौड़ों की चल रही है, अभी मोदी जी ने किताब लिखी है कि छात्र परीक्षा कैसे दें। अगली किताब उनकी आने वाली है पकौड़े कैसे तलें। देखिए, वो बड़े व्यक्ति हैं साहब, वो बड़े हैं, मन की बात करते हैं, हम छोटे तो बस अमन की बात करते हैं। तो मैंने तो उनसे ही प्रश्न किया है कि पुराने नोटों के बदले नए नोट देते हैं, पुराने नोटों के बदले नए नोट देते हैं, किसी न किसी बहाने से चोट देते हैं, लफाजी की भी हद होती है साहिब, पकौड़े तलने के लिए क्या 600 करोड़ लोग वोट देते हैं?
मैं आपको एक बात और बताता हूं साहब, आजकल बड़ी मुसीबत हो गई है कि आजकल जो लोग पकौड़ों की ठेल लगा रहे हैं उनमें कुछ ऐसे लोग भी हैं जो विरोधी पार्टी के हैं। तो मैं आपको बताता हूं कि अपने अरमानों को, अपने अरमानों को अब हम कैसी सजा देते हैं। हम भी चाय के साथ पकौड़ों का मजा लेते हैं और आजकल असली पकौड़े वाले बहुत परेशान हैं, कांग्रेसी समझकर पुलिस वाले उन पर लठ बजा देते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं क्योंकि साहब आजकल मोदी जी ने जो रोजगार दिया है हम उनके बहुत शुक्रगुजार हैं। हम कवियों को भी रोजगार नहीं मिला होता कि तो आज क्या आज तक पर होते। तो मैं बात शुरू करता हूं कि हमने चैनल के गेट पर खड़े, हमने चैनल के गेट पर खड़े एक युवा को रोका, क्या तुमको नौकरी मिली, बस इतना सा टोका, क्या तुमको नौकरी मिली, बस इतना सा टोका। तो वह पास खड़ी ठेल को दिखाकर बड़ी गर्मजोशी से बोला और उसने हमारे सामने एक बड़ा राज खोला कि सर आज मेरे मन की एक एक कली खिली है, कल ही मुझे मोदी जी के राज में पकौड़े तलने की नौकरी मिली है, कि कल ही मुझे मोदी जी के राज में पकौड़े तलने की नौकरी मिली है। कौन कहता है कि हमको छला गया है, ये ससुरा विकास तो पगला गया है। बड़े बड़े सिफारिशी अब हमारे आगे हाथ मलते हैं और अब हम बेरोजगार नहीं है, कहीं भी ठेल लगाकर पकौड़े तलते हैं। मैं आपको बात बताना चाहता हूं साहब, ये पकौड़े रखे हुए हैं, इस देश में हर व्यक्ति कुछ ना कुछ खा रहा है, केवल चिल्ला वही रहा है जिसे खाने का मौका नहीं मिल पा रहा है कि भैया यह स्वतंत्र भारत है, भैया यह स्वतंत्र भारत है, यहां खाने की सब में आदत है। विधायक विधान खा रहे हैं, सांसद संविधान खा रहे हैं, नेता ईमान खा रहे हैं, पुजारी भगवान खा रहे हैं, पंडित पुराण खा रहे हैं, मुल्ला कुरान खा रहे हैं, और कुछ ऐसे भी हैं लोग जो मेरा समूचा हिंदुस्तान खा रहे हैं, कुछ ऐसे भी हैं लोग जो मेरा समूचा हिंदुस्तान।
बहुत बड़ी बात बोल दी आपने इसमें, और मुझे लगता है कि एक बार और तालियां उनके लिए इस, इस पंक्ति के लिए होनी चाहिए। और अब मैं बुलाने जा रही हूं लठ जैसी कविता में रस जैसा स्वाद। चलिए बुलाते हैं उनको, आप भी क्या करेंगे याद। आइए शान हरियाणा arun gemini जी।
इस पकौड़ा सम्मेलन में आप सबका स्वागत है। बिल्कुल नई कविता, क्योंकि पकौड़ा भी नया नया चल रहा है अभी। ये समझ लो ये मेरा ही ठेला है।
बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया।
जी हजूर, मैं पकौड़े बेचता हूँ।
ओहो वाह,
मैं तरह तरह के पकौड़े बेचता हूँ।
बहुत अच्छे।
इस पकौड़े ने कईयों की सत्ता हिलाई है, कईयों को बिना मेहनत के कुर्सी दिलाई है।
ओहो,
ये पकौड़ा स्वराज का है, आप सही समझे, ये पकौड़ा प्याज का है।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
आप सही समझे, ये पकौड़ा प्याज का है। ये पकौड़ा सांप्रदायिक रंग में खिलखिलाया है, क्योंकि हमने इसमें बेसन में केसर मिलाया है।
हाय हाय,
देखिए हमने क्या चतुराई चतुराई अपनाई है, हरे पालक पर केसरिया परत चढ़ाई है। देखिए हमने क्या चतुराई अपनाई है, हरे पालक पर केसरिया परत चढ़ाई है। ये पकौड़ा सजावटी है, ये पकौड़ा दिखावटी है। वो पकौड़ा जो उस बंडल में है वो आजकल मार्गदर्शक मंडल में है।
बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे।
वो पकौड़ा जो उस बंडल में है वो आजकल मार्गदर्शक बंडल में है। उधर देखो, ये आलू का पकौड़ा गोभी के साथ जुड़ गया। कांग्रेस में था, भाजपा की तरफ मुड़ गया। कांग्रेस में था, भाजपा की तरफ मुड़ गया। ये जो ये जो इस पकौड़े ने कढ़ाई का सारा बेसन अपने साथ फेंट लिया है, ये जो इस पकौड़े ने कढ़ाई का सारा बेसन अपने साथ फेंट लिया है, ऐसा लगता है जैसे किसी ने गर्दन में मफलर लपेट लिया है। ऐसा लगता है किसी ने गर्दन में मफलर लपेट लिया है। उधर वो पकौड़ा जो मुंह फुलाए बैठा है, कोई किसी भाव नहीं पूछ रहा, फिर भी ऐठा है। वो हलवाई से नाराज है, दिखा रहा है। मेरी आवाज दबाई जा रही है, जोर जोर से चिल्ला रहा है। देखो ना ये पकौड़ा किस तरह अकड़ा गया। दरअसल ये एक पकौड़ी के साथ रंगे हाथों पकड़ा गया।
पकौड़ी के साथ रंगे हाथों पकड़ा गया। वाह वाह वाह।
दरअसल ये एक पकौड़ी के साथ रंगे हाथों पकड़ा गया। ये पकौड़ा ठंडे तेल से ही बाहर आ गया। बेचारा है, इनटॉलरेंस का मारा है। और ये जो इस पकौड़े ने अपने पीछे पुछल्ला सा छोड़ा है, देखा होगा आपने। हाँ, और जो इस पकौड़े ने अपने पीछे पुछल्ला सा छोड़ा है, हो ना हो ये किसी न्यूज़ चैनल का पकौड़ा है। ये कड़वा ज़्यादा तीखा थोड़ा है, ये सत्य रूपी मिर्ची का पकौड़ा है। ये कड़वा ज़्यादा तीखा थोड़ा है, ये सत्य रूपी मिर्ची का पकौड़ा है। हर पकौड़े की अलग रूप रंग जवानी है, हर एक की अपनी कहानी है। भाषा गधा खच्चर घोड़ा हो गई, देश की जनता भट्टी और राजनीति पकौड़ा हो गई। शुक्रिया।
मुझे लगता है पकौड़े अब फ्री हैं, मतलब अब उनका काम खत्म हो गया है, तो अब वो बंट सकते हैं सब में, सब खा सकते हैं। लेकिन इस सब के बीच जो बड़े संदेश आपने हंसते हंसते सुने हैं उन्हें जज्ब भी कर लीजिए। हालांकि मैं देख रही थी कि इधर से तालियां खूब बजती थी जब मोदी जी की खिंचाई हो रही थी, कहीं से कोई तो बजा रहा था, और इधर और मेरे ठीक बगल में यहां पर यह बैठा था, मोदी जी को जैसे ही एक सवाल उठता था उसका खून खौल जाता था बिल्कुल। तो लेकिन मुझे लगता है कि अब दोनों पक्ष खुश होकर जाएंगे यहां से। हाँ, बराबरी की कविताएं आ गई हैं दोनों तरफ से। यही खासियत है हास्य सम्मेलन की, जो यहां पर पकौड़ा सम्मेलन हमने किया था। तो आप चाय भी पीजिए, उसकी कोई पार्टी नहीं होती है, पकौड़े खाइए, उसकी भी कोई पार्टी नहीं होती है। मतलब पार्टी हो सकती है लेकिन राजनीतिक पार्टी नहीं होती है। कई बार, एक बार मैं गई थी चाय, मैंने कोशिश की कि चाय पर चर्चा करके पता चला कि दूसरी पार्टी वाले उठकर चले गए, कहा कि आप लोग पक्षपात करते हैं। <laughs> तो इसमें चाय की कोई राजनीतिक पार्टी नहीं होती है, कॉफी की भी अभी तक हुई नहीं है, कोई रजिस्ट्रेशन हुआ नहीं है उसका। पकौड़े भी फ्री हैं, आप खूब मन से खाइए और दिल के द्वेष को हटाइए। अभी के लिए इतना ही, बहुत धन्यवाद आप सबका, आप सबका भी।